नमस्कार, the riev times में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं डॉक्टर एलसी शर्मा। आजकल चुनावी माहौल है, चुनावी बाजार है, कुछ चीज़ें बिक रही हैं, कुछ खरीदी जा रही हैं। हम आज हैं Uttarakhand के पुरोला विधानसभा के प्रत्याशी श्री राम प्रसाद विशाल के साथ, जो एक युवा प्रत्याशी है और Rashtriya Lokneeti Party का प्रतिनिधित्व इस इलाके से कर रहे हैं। तो विशाल, आपसे हम ये जानना चाहते हैं, आप क्या बेच रहे हैं या कुछ खरीद रहे हैं?
सबसे पहले सभी को नमस्कार। अ, ना बेच रहे हैं ना खरीद रहे हैं, हम तो जनता के सपनों को साकार करना चाहते हैं और उस उद्देश्य से आए हैं कि यहाँ की जो समस्याएं हैं उनको एक बार ठीक से उठाया जाए। आज़ादी के इतने साल बाद, Uttarakhand बनने के इतने साल बाद, जब जनता की समस्याओं को उठाने वाला कोई नहीं है तो ये काम करना ही पड़ेगा और ये तभी हो सकता है, ये युवाओं को ही करना पड़ेगा, क्योंकि जो बाकी लोग हैं वो एक व्यापारी हैं और खरीद और जो फरोख्त की जो काम है वो उनका व्यापारियों का काम है। हमारी जो समस्याएं हैं हम उनके लिए आए हैं।
बहुत खूब। अगर पिछले दस सालों का इतिहास यहाँ का देखें, जो प्रतिनिधि रहे हैं अभी पिछले दस वर्षों में, उन्होंने इस क्षेत्र के विकास को लेकर क्या किया है, क्या रह गया उनसे, क्या खूबियाँ रही हैं, क्या कमियाँ आप उनमें देखते हैं?
उन्होंने जो किया है वो सिर्फ व्यापार किया है। तीस हज़ार रुपये लोन के लोन के साथ वो आए थे चुनाव मैदान में, आज तीन सौ करोड़ के मालिक बन चुके हैं। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उन्होंने किसका विकास किया है। और उनके इर्द गिर्द जो चार पांच लोग हैं, जो ठेकेदार कह सकते हो आप उनको, या उनको भी व्यापारी कह सकते हो या बिचौलिया कह सकते हैं, उनकी मुट्ठी में विधायक होते हैं और वही अपने हिसाब से चलाते हैं कि सरकार कैसी है क्या है, कोई मतलब नहीं है, क्या योजनाएँ आनी चाहिए, उसका इम्प्लीमेंटेशन होना चाहिए, इस पर किसी को कोई लेना देना नहीं है। उनका सीधा सीधा है कि आप वोट खरीदो और सीट बेचो, बस यही रह गया उनका।
बहुत नई बात आज जानने को मिली है कि अगर तीस हज़ार रुपये लोन लेके हम विधायक बन जाते हैं कहीं किसी जगह के, और आज तीन सौ करोड़ रुपए की संपत्ति हम अर्जित कर पाते हैं, तो क्या आप भी इसी दिशा में आगे तो नहीं बढ़ने वाले हैं?
सर, अगर इसी दिशा में बढ़ना होता तो फिर मैं मेरे क्योंकि मैं एक शिक्षित युवा हूँ, बहुत अवसर थे, राजनीति नहीं चुनता, क्योंकि मुझे इतना भी पता था कि मैं एक व्यवसाय शुरू कर सकता था, तो उस पर भी मतलब अगर मुझे यही सब करना होता। राजनीति आया हूँ क्योंकि इन सबको देखते हुए कि इनको कैसे लगाम लगाया जाए, जो दल बदल की राजनीति है, जो धन धन बल की राजनीति है, उसको ब्रेक लगाना बहुत ज़रूरी है। युवाओं के सपने हैं, जो भी यहाँ से पढ़ता है वो वापस नहीं आना चाहता है, वो एक स्टैंडर्ड लाइफ चाहता है, वो एजुकेशन चाहता है, वो अपने बच्चों की सिक्योरिटी चाहता है, लेकिन यहाँ पर वो सारी चीज़ें नहीं हैं। यहाँ देखो आप कि सौ से अधिक महिलाएं प्रसव के दौरान मृत्यु हो जाती है। लेकिन ये जो मामला है इंटरनेशनल बनना चाहिए था, लेकिन ये दुर्भाग्य है कि ये सदन के अंदर तक नहीं गूंजता है, उठता नहीं है मामला। तो ये बहुत दुर्भाग्य की बात है और ये पीड़ा होती है, जब जिसको पीड़ा होती है वो इन चीज़ों को समझता है। और यहाँ के जो लोग हैं जिनके वृद्ध जो वृद्धजन जो है उन्होंने 90 परसेंट सुख सुविधाओं का देखा ही नहीं है कि इस दुनिया में और भी क्या क्या चीज़ें हैं, तो उनकी पीड़ा को समझना पड़ेगा। जब बच्चों के भविष्य देखते हैं तो उनका अपना भविष्य नज़र आता है कि क्या ये भी ऐसे ही रहेंगे, तो इसको कैसे दूर किया जाए, ये हम नहीं सोचेंगे तो कौन सोचेगा। इस उम्मीद के साथ आए हैं कि कुछ अच्छा करें, बाकी जनता पे निर्भर है।
बहुत ही एक संवेदनशील वक्तव्य इस भावी युवा ने दिया है कि इस इलाके में सौ से अधिक महिलाएं प्रसव के दौरान मृत्यु का शिकार हो जाती हैं। जिस देश में जननी अगर सुरक्षित नहीं है उस देश का भविष्य कैसे होगा? आपकी क्या योजनाएं हैं? और अगर हम देखें कि जो लोग ग्रसित हैं, कई प्रकार के समस्याओं के शिकार हैं गाँव में, क्या वो लोग नहीं सोचते हैं कि ऐसी शख्सियत को आगे लाने की ज़रूरत होगी जो इन मुद्दों पे काम करे, जो इन मुद्दों को उठाए और लोगों को समाधान दे, मात्र बातों में ही ना रखे? तो लोगों का क्या रुझान आपने देखा है, क्योंकि आप कई जगह घूमे हैं, कई जगह आपने मीटिंग्स भी की होगी, नुक्कड़ सभाएं की होगी, वहाँ पे क्या लोग वास्तव में चाहते हैं कि ऐसा कुछ बदलाव हो? जिन आंकड़ों की आप बात कर रहे हैं कि सौ महिलाएं प्रसव के दौरान अपने शरीर को त्याग करती हैं, तो क्या इससे ऊपर उठने के लोग बदलाव लाने के लिए आगे तैयार हैं? आपका क्या आकलन है कि आपने लोगों से बातचीत जो अभी तक की?
सर, हर आदमी बदलाव चाहता है। जो पीड़ित है, जो उसका इसका खुद सिस्टम का भी हिस्सा है, वो भी बदलाव चाहता है। समस्या यह है कि लोगों के पास अभी तक विकल्प नहीं था। और मेरा भी राजनीति में थोड़ा सा लेट एंट्री हुई है, ये मैं मानता हूँ, लेकिन लोग चाहते हैं, अभी बदलाव चाहते हैं और विज़न है मेरे पास और उस विज़न से लोग आकर्षित हैं कि हाँ कोई तो बात कर रहा है यहाँ के मुद्दों की। अदरवाइज़ क्या है, जितने भी कैंडिडेट है जो पार्टियों की बात करते हैं वो पार्टी के नाम पर वोट ले रहे हैं या फिर राष्ट्रीय जो छवि के जो नेता हैं हमारे उनके नाम पर वोट ले रहे हैं। तो मैं आया हूँ यहाँ के जो मुद्दे हैं उनके साथ, यहाँ की समस्याएँ, जो गाँव की समस्याएँ हैं, यहाँ के लाइट नहीं है, सड़कें नहीं है, बिजली नहीं है, पानी नहीं है, स्वास्थ्य नहीं है, शिक्षा नहीं है, इन तमाम चीज़ों के साथ जब मैं लोगों को कनेक्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ तो उनकी पीड़ा मेरी पीड़ा है और मेरी पीड़ा उनकी पीड़ा है। तो उन्हें लगता है कि हाँ कोई तो इन मुद्दों को रख रहा है। उम्मीद है लोगों का एक अच्छा एक पॉजिटिव रिस्पांस भी है और ये करते हैं उम्मीद कि शायद अच्छा मतलब अच्छा ही रहेगा, जो रहेगा अच्छा ही होगा।
दरअसल हम अपने समाज में इस प्रकार भी देखते हैं कि लोग बदलाव चाहते ज़रूर हैं, लेकिन हिलते नहीं हैं, चलते उसी ढर्रे पर हैं जिस ढर्रे पर चलते आ रहे हैं। अगर उसी ढर्रे में चलेंगे तो बदलाव नहीं होगा और बदलाव के लिए हिम्मत करनी पड़ती है। तो वो जो हिम्मत चाहिए बदलाव के लिए, क्या?
यहाँ के लोगों में होगी। क्या आपको लगा है उनकी हिम्मत को लेकर क्या आप कहते हैं? क्या बदलाव को वो एक दिलचस्पी के साथ और सुदृढ़ता के साथ लाने के लिए आगे आ रहे हैं या सिर्फ पीड़ित हो रहे हैं, देख रहे हैं, चल उसी रास्ते में रहें जब जहाँ तक आज तक चलते रहे?
इसका एक उदाहरण देता हूँ मैं थोड़ा सा कि हम बदलाव कैसे कर सकते हैं। जो माहौल बनाने वाले लोग होते हैं, जो कहते हैं कि लहर बनी है, ये लहर बनाने वाले चंद लोग होते हैं। उन चंद लोगों में कुछ पत्रकार भी होते हैं और कुछ ठेकेदार भी होते हैं, और वही माहौल तय करते हैं। और लोगों को जो जिनको अपना नज़रिया नहीं होता है, जिनका अपना दृष्टिकोण नहीं होता है, वो उस तरफ चल पड़ते हैं। आप इस बात से भी अंदाज़ा लगा दीजिए कि पुरोला विधानसभा से छः नॉमिनेशन हुए हैं। प्रिंट मीडिया ने ये छापने की हिम्मत नहीं की कि यहाँ से छः नॉमिनेशन हुए हैं। तो आप पत्रकारिता पर भी मेरा बहुत बड़ा एक रोष है कि भाई नाम मत छापिए, आप इतना तो छाप दीजिए कि छः लोगों ने नॉमिनेशन किया है। वो सिर्फ राष्ट्रीय पार्टियों के ही वो हैं, तो समझ सकते हैं हम कि वो जो पत्रकार भी जो है वो भी राष्ट्रीय पार्टियों में बंटे हुए हैं। और इसके अलावा जो माहौल बन रहा है, जो जो आप कह रहे हैं कि लोगों का जो नज़रिया है वो क्या हिल-डुल सकेगा या नहीं हिल-डुल सकेगा, ये माहौल बनाने वाले लोग हैं, इनसे प्रताड़ित हैं लोग। और जो शिक्षित वर्ग है वो समझ रहा है इन चीज़ों को कि राष्ट्रीय जितने मान लो Congress का विधायक बनता है तो वो चंद लोग उसके साथ दिखेंगे, और BJP का बनता है तो चंद लोग उसके साथ दिखेंगे, और निर्दलीय कोई मोटी पार्टी का व्यक्ति है तो वो लोग उधर माहौल बनाने की कोशिश करते हैं। तो उस माहौल को पहले समझना पड़ेगा। मैं लोगों को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, जो शिक्षित वर्ग है वो समझ भी रहा है इन चीज़ों को, और जो अंदरूनी चीज़ें होती हैं वो उससे भिन्न होती हैं जो बाहर दिखता है। तो ये फ़िलहाल है कि लोग शायद समझ रहे हैं, और जितनों से मैं जुड़ने की कोशिश की है उन्होंने मुझे अच्छा ही रिस्पॉन्स दिया।
आ, मैं यहाँ पे एक बात ये भी कहना चाहता हूँ कि सुना है आपके फॉलोअर्स एक लाख से ज़्यादा हैं, आपके चाहने वाले युवा एक लाख से ज़्यादा हैं जो सोशल मीडिया में आपको लाइक करते हैं, फॉलो करते हैं। तो अगर इस बात को भी हम मान के चलें, इस पुरोला क्षेत्र के भी अगर पच्चीस तीस हज़ार लोग आपके फॉलोअर हैं और उनके परिवार में अगर एक एक व्यक्ति को भी वो मोटिवेट कर पाते हैं तो पचास हज़ार वोट तो आपकी झोली में स्वतः ही आने वाले हैं। इसके लिए आप प्रयास कुछ करो या ना करो, क्या कहना है इस पर?
सर, ये भी सत्य है कि फॉलोअर्स बहुत हैं, लेकिन ये भी सत्य है कि वो इससे पहले पार्टियों में बंटे हुए लोग हैं। इसके अलावा कि धरातल की जो सच्चाई होती है वो थोड़ी सी और भिन्न होती है, क्योंकि कुछ लोग बाहर के भी हैं, कुछ इधर के भी हैं। लेकिन कोशिश यही है कि उन लोगों को मैं मनाने की कोशिश कर रहा हूँ, समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। और क्योंकि अगर आप किसी भी विचार के साथ चलते हैं तो अब तक हमने हासिल क्या किया, पहले हमें वो सोचना पड़ेगा। जब हमें कुछ हासिल नहीं हुआ है तो इसका मतलब है वो एक भेड़ चाल है जिनके साथ वो रहे हैं। हमें ये देखना है कि हमारा वोट अब तक हमने क्यों किया है और आगे हमें क्यों करना है। जिस दिन हम ये दो चीज़ें समझने लग जाएंगे तो युवा अवश्य जुड़ेगा और शायद उसका कुछ तो पॉजिटिव रिस्पांस मिलेगा।
बहुत बड़ी बात इन्होंने कही है कि वोट देने से पहले जनता को ये जानना होगा कि आज तक जो हमने वोट दिए हैं उसका हमें क्या मिला है, क्या सिला रहा है उसका। तो इस बार अगर लोगों ने ये मौका पाँच साल के बाद पाया है चुनाव के माध्यम से अपना सही प्रतिनिधि चुनने का। तो पाँच साल के बाद अगला मौका आने वाला है, तो अब ये तय जनता करेगी कि उन आगे वाल, आने वाली पाँच सालों में क्या उन्होंने वही तरीके से रहना है, पीड़ित होना जैसे आज तक वो होते रहें, या अपनी सुख सुविधा के लिए वो बदलाव की ओर जाना चाहते हैं। ये एक बड़ा मुद्दा है जो आम जनता के द्वारा जाना जाना है। आप आखिर में क्या संदेश देना चाहेंगे उत्तरकाशी की पुरोला विधानसभा की जनता से, क्या आप आह्वान करना चाहेंगे? ये मैं द्वारा बताना चाहता हूँ कि पाँच साल के बाद ये ऐसा अवसर हाथ में आता है जब हम अपनी तकदीर को बदलने के लिए इतिहास लिखना शुरू करते हैं। तो और अक्सर हम हर बार इतिहास लिखने से चूकते हैं क्योंकि हम ढर्रे के तरीके से आगे चलने की कोशिश करते हैं। इस बार ऐसा ना हो, आखिरी संदेश आपका क्या है जनता के लिए?
जिन्होंने Uttarakhand के लिए अपनी जान की बाजी लगाई है, अगर उन शहीदों के सपनों का Uttarakhand बनाना है तो हमें युवाओं को और युवाओं के साथ साथ विचारों को तवज्जो देनी होगी और जनता को ये समझना पड़ेगा कि हमें जब ये पुरोला एक नंबर विधानसभा नंबर पे है तो एक नंबर कैसे बनाया जाए, उसके लिए क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए, ये सबसे बड़ी बात है। और मैं यही आह्वान करना चाहता हूँ कि अगर आप चाहते हैं कि मुझ में वो ताकत है, मुझमें वो हिम्मत है, तो मुझे रिमोट वाले बटन के सामने वाला बटन दबा करके मुझे विजयी बनाएं और मैं उस पर काम करने के लिए प्रतिबद्ध हूँ। और मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूँ कि जो भी मैंने बातें की है, मेरी कथनी और करने में कभी अंतर नहीं आएगा। और इसी के साथ मैं आपको धन्यवाद व्यक्त करता हूँ कि आपने ये सारे मुद्दे उठाए हैं और जनता से भी मैं यही अपेक्षा करता हूँ कि इन मुद्दों को समझने की कोशिश करेंगे। Thank you.
बहुत खूब। आपने अभी वक्तव्य देखा श्री आरपी विशाल के साथ, जो उत्तरकाशी के पुरोला विधानसभा से प्रत्याशी हैं Rashtriya Lokneeti Party के और जिनका चुनाव चिन्ह है टीवी रिमोट। इन्होंने जो अपने आखिरी संबोधन में एक बहुत महत्वपूर्ण बात कही है, वो बात यही है कि पुरोला विधानसभा नंबर एक सीट है और इसको नंबर वन विकास की दृष्टि से भी कैसे बनाया जाए, ये एक चुनौती है। इसको लेकर आज तक जितने भी प्रतिनिधि रहे हैं इस क्षेत्र से, कभी उन, उन्होंने इस बात को सोचा नहीं है। इस युवा प्रत्याशी ने अगर इस बात को सोचा है कि इस विधानसभा को नंबर वन होने के साथ साथ विकास में भी नंबर वन बनाएं, ये एक बहुत बड़ी बात है। और दूसरी जो एक अहम बात इन्होंने कही है, Uttarakhand जिन उद्देश्यों को लेकर बना था, जिस भविष्य को लेकर बना था और जिन शहीदों ने अपने आप को समर्पित किया है यहाँ पे Uttarakhand बनाने में, अपनी बलिदान भी दिया है इस प्रदेश को बनाने के लिए, उनके जो स्वप्नों का Uttarakhand है वो कब बनेगा, कैसा बनेगा, ये एक विचारणीय विषय है, जनता को देखना होगा। जब तक शिक्षित और युवा प्रत्याशी जो नेक निष्ठा के साथ इस प्रदेश की, अपने विधानसभा क्षेत्रों की सेवा करना चाहते हैं, जब तक उनको नहीं मौका मिलेगा आने का, तब तक जनता त्रस्त होती रहेगी।
इन्हीं शब्दों के साथ मुझे विश्वास है कि लोग आने वाले समय में चौदह तारीख को जो मतदान होना है उस वक्त पुरोला विधानसभा क्षेत्र से इस शिक्षित उम्मीदवार को अपना आशीर्वाद ज़रूर देंगे। टीवी रिमोट इनका चुनाव चिन्ह है, इसके माध्यम से इनको वोट देंगे और इस पुरोला विधानसभा क्षेत्र के विकास के लिए अपना योगदान सुनिश्चित करेंगे। इसी के साथ the Riev Times से मैं अपने सहयोगी कैमरामैन जीवन और वीडियो एडिटर विनय भूषण के साथ और सोशल मीडिया एक्सपर्ट दीप्ति के साथ डॉक्टर एलसी शर्मा। धन्यवाद।
खबरों में बने रहने के लिए सब्सक्राइब करें the Riev Times, like और शेयर करना ना भूलें।
गाँव की चौपालों से लेकर संसद के गलियारों तक, गृहिणी के चूल्हे से लेकर निवेश और बाजारों तक, किसानों के हाल से लेकर खेत और खलिहानों तक, शिक्षा और स्वास्थ्य से लेकर खेल के मैदानों तक, संसद के प्रधान से लेकर पंचायत के पंच तक, सेंट्रल हॉल से लेकर ग्राम सभा के मंच तक, हर खबर पर रहेगी हमारी पैनी नजर।
भारतवर्ष, जिसे आप दशकों से सुनते आए हैं कि सोने की चिड़िया थी, इसके पंख पहले मुगलों ने कुतरे, फिर अंग्रेजों ने, और आज राजनीतिक प्राणी कोई कोर कसर नहीं छोड़ रहे। आज भी लगभग 25 करोड़ लोग रात को भूखे सोते हैं। करीब 2 करोड़ लोगों के पास घर नहीं है। भ्रष्टाचार में हमारा 176 देशों में 80 नंबर आता है। औसतन 100 महिलाओं के साथ हर दिन ज्यादतियाँ होती है और ना जाने क्या-क्या। देश की संसद से कुछ ही दूरी पर चादर लपेटे सैकड़ों लोग सुबह नील गगन के नीचे सोए हुए मिलते हैं। क्या आप एक ऐसे भारत की परिकल्पना नहीं करना चाहेंगे जहाँ कुछ ऐसा किया जाए कि एक वर्ष के भीतर देश में कोई भिखारी या लाचार भी आश्रयहीन न रहे, लोगों को सभी सरकारी सेवाएँ घर द्वार पर ही प्रदान की जाएँ ताकि दफ्तर या कर्मचारी के चक्कर ना काटने पड़े, भ्रष्टाचार जड़ से समाप्त हो जाएगा। सेवा प्रदाताओं की पब्लिक रेटिंग यानी जनाकलन और तकनीक द्वारा अपराधों का शून्यकरण किया जाए। स्वास्थ्य और आधारभूत शिक्षा सभी के लिए समान गुणवत्ता के साथ निशुल्क प्राप्त हो, और भी बहुत कुछ। यदि आप इस पवित्र राष्ट्र निर्माण यज्ञ का हिस्सा बनना चाहते हैं तो आज ही Rashtriya Lokneeti Party से जुड़ें। अब देश राजनीति से नहीं, लोकनीति से चलेगा। विजिट करें वेबसाइट Rashtriya Lokniti dot O R G.
एक छत के नीचे सुविधाओं का अब उठाएं लाभ। रीव ई मार्ट में अब पाएं अपनी रसोई के लिए गुणवत्ता और सस्ते दामों पर राशन सामग्री। दालें हो या हो मसाले, आपका किचन ई मार्ट संभाले। उच्च गुणवत्ता और दामों में बेहतरीन रीव ई मार्ट में पधारें और पाएं अपनी पसंद के सभी उत्पाद या फिर करें ऑनलाइन ऑर्डर और पाएं घर द्वार पर ही सुविधा। आज ही संपर्क करें फोन नंबर आठ दो एक नौ छः नौ चार शून्य सात नौ पर। Bypass road, Shanan, Sanjauli, Shimla. Latest खबरों के लिए आप यूं ही देखते रहिए the Riev Times. Like, share और सब्सक्राइब करना ना भूलें।